पूर्व जंतवद बुलंचहर में तार काटने की घटना हुई थी जिसमें की जो नई लाइन बिछ रही थी उनको टारगेट किया जा रहा था और सुंसान एरिया जो ऐसे गाउं के बीच से टावर बिछ रहे थे उन सब को टारगेट किया जा रहा था इस घटना के अनावरन के लिए थाना सिकंद्राबाद और पैसोजी की टीम को लगाया गया था जिसके करम में आज कुल 15 लोगों के गिरोगों को पकड़ा गया है और इनके पास से चोरी किया गया माल और चोरी करने के उपकरा नित्यादी बरामद हुए हैं ये एक बहुत ही specialized gang है जिसके सभी सदस से इस कार काटने में expertise हासिल किये हैं ये विभिन जनपदों के रहने वाले हैं इन में से इन 15 में से जो अभ्युक्त पकड़े गये हैं वो फरुखाबाद, हापुर, अलीगड, मैनपूरी, दिल्ली, बुलंचहर, अलीगड, बहराइच और मैनपूरी के रहने वाले लोग इस गिरों में शामिल हैं ये लोग जारे के मौसम में कोहरे का फायदा उठा कर ऐसे सुंसान एरियाज में टावर्स को टार्गेट करते थे और वहाँ से तार काटते थे इनके पास से जो बरामदगी हुई है एक बलेनो कार जिससे ये रेकी किया करते और जो कि इन्होंने इसी चोरी के पैसे से खरीदी थी एक पिक अप गारी एक कैंटर एक स्प्लेंडर मोटर साइकल जो की रेकी में इस्तमाल होती थी और एक डिसकवर मोटर साइकल बरामद हुई है जो कैंटर इनके पास से बरामद हुआ है उस पे ये तार को चोरी करके ले जाते थे और उसके बाद फिर ये विमिन कबाड़ीयों को बेश लेते थे इनके पास से भारी मातरा में जो चोरी किया गया तार है वो बरामद हुआ है और कुछ अन्ने इनके पास से उक्करन बरामद हुए हैं जिससे की ये घटना कारिद करते थे इनका लंबा चोड़ा अपराधिक इतिहास भी है और इन सभी लोगों को पूस्टाच करते हुए इनका अपराधिक इतिहास हंकलिट करते हुए इन्हें न्याई कभी रक्षा में भेजा जा रहा है और इस टीम को जिसने की ये सरानी एकार किया है इसको मेरे द्वारा 50.000 रुपे का इनाम दिया जा रहा है